किसान भाइयों, जैसा कि हम जानते हैं, आगात लगाते हैं उस समय बारिश का मौसम होता है, तो सिंचाई से ज़्यादा जल निकासी की व्यवस्था करनी होती है और खरपतवार का नियंत्रण, ये दो बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आपकी बलवाही टाइप की मिट्टी है, बलवाही दोमट किस्म की, तब तो आप समतल ज़मीन में लगा सकते हैं और जल निकासी का प्रबंध कर सकते हैं। लेकिन अगर थोड़ी भी मिट्टी भारी है, हेवी सॉइल है, क्ले, केवाल या क्ले टाइप की सॉइल जिसे हम कहते हैं इंग्लिश में, और केवाल आम किसान भाषा बोलते हैं, उस तरह की अगर मिट्टी है तो आपको ऊंचा बेड करके लगाने की ज़रूरत होगी। लेकिन ये चीज़ ध्यान रहे कि चूँकि बरसात का मौसम है, जल निकासी के लिए हम ऊंचा बेड भी कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही बरसात कम होगा पंद्रह सितंबर के बाद, और वहाँ पे आपको सिंचाई देने की आवश्यकता होगी। तो सिंचाई का समुचित प्रबंध हो, इसका भी विशेष ध्यान रखें। साथ ही साथ खरपतवार नियंत्रण के लिए आपको इसको रेगुलर इसका उपाय करते रहे। साथ ही साथ जो पीले पत्ते पड़ रहे हो उसे सर सफाई करते रहे। ये भी ध्यान रखें कि जब आप आगाती खेती कर रहे हैं, बरसात का मौसम है, तो इस समय उकठा रोग, जिसे हम लोग विल्ट रोग कहते हैं, यानी पौधे किनारे से सूखने लगेंगे। ये दो तरह से होते हैं, या तो ये बैक्टीरियल विल्ट हो सकता है या फंगल विल्ट हो सकता है, कुछ भी फफूंद से भी हो सकता है, जीवाणु से भी हो सकता है। उसको दोनों के लिए रोग रोधी किस्म उपलब्ध है। आमतौर पर हमारे प्रदेश में बैक्टीरियल विल्ट की बहुत समस्या है ज़्यादातर जगह पे, तो किसान भाइयों बैक्टीरियल विल्ट के बहुत सारे प्रभेद उपलब्ध है, जिन प्रभेदों का भी मैंने नाम लिया है, आप इनमें से चयन करें। अगर किसी प्राइवेट कंपनी का अगर आप लगाना चाहते हैं तो ये सुनिश्चित कर लें कि ये विल्ट रोग से रेसिस्टेंट प्रभेद आपके होने चाहिए। आमतौर पर अगर आप उन्नत प्रभेद लगा रहे हैं, हाइब्रिड नहीं लगा रहे हैं किसान भाइयों, तो आपको 100 केजी नाइट्रोजन प्रति हेक्टेयर की दर से, 50 केजी फास्फोरस और 50 केजी पोटास प्रति हेक्टेयर की दर से देने की आवश्यकता होती है और 20 टन प्रति हेक्टेयर की दर से कंपोस्ट की आवश्यकता होती है। फास्फोरस और पोटास की पूरी मात्रा और नाइट्रोजन की आधी मात्रा रोपाई से पहले खेतों में डाल देनी होती है। जो नाइट्रोजन की आधी मात्रा है उसको दो खुराक में रोपाई के पंद्रह दिनों बाद और फिर पैंतीस से चालीस दिनों बाद यूरिया के रूप में टॉप ड्रेसिंग करनी होती है। लेकिन जब अगर हम हाइब्रिड प्रभेद करते हैं, उसका उत्पादन क्षमता दोगुना से तीन गुना होता है उन्नत प्रभेदों से, तो आपको वहाँ पे आपको खाद और कंपोस्ट की मात्रा भी बढ़ा देनी होती है और नाइट्रोजन 200 किलोग्राम और फास्फोरस और पोटास 100 किलोग्राम दोनों का प्रति हेक्टेयर की दर से देना होगा। कंपोस्ट भी आप 20 टन के जगह 25 टन कर सकते हैं ताकि आप अधिक उत्पादन ले सकें। चूँकि जो भी उन्नत हाइब्रिड प्रभेद हैं, आमतौर पर उन्नतशील प्रभेद ढाई से 300 क्विंटल प्रति हेक्टेयर उत्पादन देते हैं, जबकि जो हाइब्रिड प्रभेद हैं 500 से 700 क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से उत्पादन क्षमता इनकी होती है। तो अधिक उत्पादन लेने के लिए हमें उर्वरक और कंपोस्ट भी थोड़ा अधिक देना होगा। हम अपने किसान भाइयों को ये ज़रूर सुझाव देंगे कि जब आप आगात लगा रहे हैं, तापमान में नमी ज़्यादा होता है, तापमान उच्च होता है, वातावरण में नमी ज़्यादा रहता है, ऐसी परिस्थिति में कीड़े और बीमारी के, दूसरे कीड़े और बीमारी के भी प्रकोप अधिक होते हैं, खासकर तना छेदक और फली छेदक कीड़े का। फूल के आने से पहले तना में छेद करता है वही कीड़ा, फिर उसके बाद जब फल लगने लगते हैं तो फलों में छेद करता है। इसको हम लोग तना एवं फली छेदक कीट के नाम से जानते हैं। तो इसके लिए आपको अपने खेत की सरसफाई भी रखनी होगी। अगर टहनियाँ सूख रहे हो कहीं कहीं पर और झुक रहे हो तो जहाँ पे सूख रहा है उसे एक इंच नीचे से उसकी तोड़ाई कर देंगे और उस टहनी को ले जाके या तो मिट्टी में दफन करेंगे या जला देंगे। साथ ही साथ सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड जो इमिडाक्लोप्रिड नाम से बाज़ार में उपलब्ध है, उसका एक एम एल प्रति लीटर की दर से वो फूल आने से पंद्रह बीस दिन पहले की अवस्था से लेके फली पकड़ने तक पंद्रह पंद्रह दिनों के अंतराल से दो तीन छिड़काव आप अवश्य कर लें। अच्छा, ये दवा का जब आप छिड़काव करेंगे तो दूसरे अन्य कीट से भी आपके फसल सुरक्षित रहेंगे। और अगर विल्ट रोग आपका लग रहा है, आप लिए लगाए हैं उसके बाद भी, तो एक चीज़ आप ध्यान रखें कि ब्लू कॉपर नाम की एक दवा आती है, उसका दो ग्राम प्रति लीटर की घोल बना के जड़ के पास थोड़ी-थोड़ी एक-एक कप पानी में उसके जड़ों को ड्रेंचिंग करते रहें, सिंचाई जैसी करते रहें हर एक एक हफ्ते के अंतराल पे। तब दो तीन बार अगर आप ये कर देंगे तो इस रोग से कुछ हद तक आपको सुरक्षा मिलेगा। लेकिन सबसे बढ़िया उपाय है कि आप रोग रोधी किस्म को ही अपनाएं।